तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का shravan lecturer में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साइंस के important question, ठीक है। हम लोग जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साइंस के, जो वेरी मोस्ट important question, वो क्वेश्चन आज करने वाले हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं इस वीडियो में कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपको पढ़ा रहे हैं, चाहे वीडियो बना रहे हैं, तो वो लोग क्या करते हैं कि जो जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, जो अधिक से अधिक तीन लाइन दो लाइन में लिखा रहे, वही सारे क्वेश्चंस कराते हैं। तो ये बताइए कि आपके पेपर में दो तीन लाइन वाले क्वेश्चंस आने वाले हैं, वो तो आएंगे ही, लेकिन पूरे थोड़े आएंगे। उसमें से आपको बहुत दीर्घ उत्तरी भी प्रश्न होंगे, कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे चार पाँच लाइन में होंगे, वो सारे क्वेश्चन भी आने वाले हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, चाहे वो दीर्घ उत्तरी हो, चाहे लघु उत्तरी हो, चाहे अति लघु उत्तरी प्रश्न कोई भी हो, मैं पूरा लिख के आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। क्योंकि भाई तब आपको तैयारी करा जा रहा था कि बेहतर अच्छे ढंग से तैयारी करा जाए ताकि आप लोग भी अच्छे मार्क्स ला पाएँ और हम लोग का भी नाम रोशन हो, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में अब हम बात करेंगे science important question. आज से लगातार मैं वीडियो बनाऊंगा, आप लोगों के लिए बेहतर तैयारी कराऊंगा, आप लोगों के लिए जितना भी जी जान लगा दूंगा। बस आप वीडियो को देखते रहिए, आप वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, जरूर हंड्रेड परसेंट लाइक कीजिएगा। मैं उम्मीद रखता हूँ कि वन के लाइक आप पहुँचा देंगे, ठीक है, हमारे बात पे खरे उतरेंगे। और मैं भी आप लोगों को पूरा प्रयास करूँगा अच्छे से अच्छे क्वेश्चन देने के और अच्छे से अच्छे से एक्सप्लेन करने की उसको, ठीक है। चलिए अब वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं, हम पहले क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हूँ। आप लोग इसको हमारे साथ साथ इस क्वेश्चनों को नोट करना है और आप इसको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में तैयार करके जाइएगा। चलिए पहला क्वेश्चन है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर पहला दोस्तों ये कह रहा है आपसे कि एक इलेक्ट्रॉन पर कितना तथा कैसा आवेश होता है। मतलब इसके कहने का मतलब है कि एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है और आवेश होता भी है तो वो कैसा आवेश होता है, ठीक है। चलिए तो उत्तर में देखिए बहुत important question है, तो आप लिखेंगे उत्तर में क्या कि इलेक्ट्रॉन एक ऋणावेशित कण होता है, ऋणात्मक कण होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन एक ऋणावेशित कण होता है तथा इस पर एक दशमलव छः गुणे दस पे पावर माइनस उन्नीस कूलाम ऋणावेश होता है, ठीक है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन एक क्या ऐसा है, ऋणावेशित कण होता है, और इस पर कितना one point six into ten पे पावर माइनस नाइनटीन कूलाम ऋणावेश होता है, ठीक है। तो इतना उत्तर में आपको लिख देना है, ठीक है। वेरी मोस्ट important question, उम्मीद करता हूँ पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर, और उसे समझने का प्रयास कीजिएगा, नोट कीजिए उसे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, क्वेश्चन नंबर दूसरा है ओम का नियम लिखिए। देखिए ये जो क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ बेहद अच्छे क्वेश्चन है, पूरे एग्जाम में हिट करेंगे क्वेश्चन, ठीक है। ओम का नियम लिखिए, तो आप उत्तर में लिखेंगे ओम का नियम कि ओम के नियम के अनुसार यदि किसी चालक की भौतिक अवस्थाएं जैसे उसकी लंबाई हुआ, परिच्छेद का क्षेत्रफल हुआ, चालक का पदार्थ हुआ, वह उसका ताप हुआ, नियत रहे, ये सब क्या रहे, नियत रहे, तो चालक में बहने वाली जो धारा होती है चालक के सिरों के विभवांतर के क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। और यही केस आपका कहलाता है ओम का नियम कहलाता है, ठीक है। तो इतना पॉइंट आपको अच्छे ढंग से सुंदर राइटिंग में लिख देना है आप लोगों को, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा, आप लोग नोट भी कर लिए होंगे। इसी के साथ बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर, लगातार क्वेश्चन बताते रहूँगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, देखिए कितना बेहद अच्छा क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ।
बाजार में खरीदारी करते समय, बाजार में खरीदारी करते समय प्लास्टिक की थैलियों की अपेक्षा कपड़े के थैले क्यों लाभदायक होते हैं? देखिए कह रहा है कि जब भी आप बाजार जाते हैं बाजार में कुछ खरीदने के लिए, तो कह रहा है कि प्लास्टिक की थैली जो मिलती है उसके अपेक्षा हमारे कपड़े की थैली लाभदायक होता है। ऐसा क्यों लाभदायक होता है? ठीक है, कारण बताइए। तो आप उत्तर में लिखेंगे, उनको कारण स्पष्ट कराएंगे कि कपड़े के जो थैले जैव निम्नीकृत पदार्थों से मिलकर बने होते हैं। किसके? जैव निम्नीकृत पदार्थों से मिलकर बने होते हैं, अतः यह पर्यावरण में आसानी से अपघटित हो जाते हैं, वह पर्यावरण मैत्री होते हैं। इसलिए बाजार में खरीदारी करते समय प्लास्टिक की थैलियों की अपेक्षा क्या होती हैं, कपड़े की थैले लाभदायक होते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर आपको इस ढंग से एक्सप्लेन करके आपको लिखेंगे तो एग्जामिनर भी आपको सरल भाषा में समझ जाएगा और फुल मार्क्स आपको दे देगा। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूँ ये भी क्वेश्चन आपने नोट कर लिया होगा। बेहद अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूँ जो आप तक पढ़े नहीं होंगे, इतने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और उसे समझने के प्रयास करते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन समझने का प्रयास करते हैं। देखिए क्वेश्चन कितना बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है कि जल संरक्षण क्या है, विस्तार पूर्वक समझाइए। देखिए विस्तार पूर्वक, अब मैं इतना लिखा हूँ कि नहीं आप लोग के लिए, कुछ लोग होंगे कि इस, इस क्वेश्चन को बताएंगे ही नहीं आप लोगों को, और नहीं बताएंगे तो भैया यही तो दिक्कत है क्योंकि क्वेश्चन आते हैं और आपको नहीं बताया जाता है। ठीक है, तो मैं सारे क्वेश्चन कराऊंगा, आप हमारे विश्वास कीजिए। ठीक है, लगातार मैं वीडियो प्रोवाइड करता रहूँगा shravan lecturer पर। ठीक है, आप बस वीडियो को पूरा देखिए और वॉच कीजिए, लाइक कीजिए। चलिए कह रहा है कि जल संरक्षण क्या है, विस्तार पूर्वक समझाइए। चलिए उसको हम समझाते हैं। तो उत्तर में आप लिखेंगे कि जल संरक्षण या संग्रहण का अर्थ वह स्थानीय क्षेत्र जहां वर्षा का जल भूमि पर गिरता है या प्रवाहित होता है में जल का संग्रहण करना है। राजस्थान की परंपरागत जल संग्रह पद्धति खादीन है। क्या है? खादीन है। जल को संग्रहित करके सिंचाई तथा भूमि का जल स्तर बढ़ाने हेतु प्रयोग किया जाता है तथा रोजमर्रा की जल आवश्यकताओं को पूर्ण करने में किया जाता है। कह रहा है कि दोस्तों जो जल संरक्षण क्या विस्तारपूर्वक समझिए, जो राजस्थान की जो भूमि होती है वो क्या होती है, खादीन होती है। ठीक है, वहाँ पे फसल वगैरह बहुत अच्छे से कर सकते हैं। आप कह रहा है कि सिंचाई तथा भूमि का जल स्तर बढ़ाने हेतु, मतलब उनको बढ़ाने हेतु हम क्या करते हैं, दर्रा रोजमर्रा की जल आवश्यकता को पूर्ण करने में किया जाता है। ठीक है, इसलिए वहाँ पर जल संरक्षण का कार्य किया जाता है अत्यधिक। तो आप जल संरक्षण क्या है विस्तार पूर्वक समझिए, तो आप इस ढंग से अच्छे ढंग से उनको हम क्या कर सकते हैं, जल संरक्षण को एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वेरी मोस्ट important question है, इसे नोट कीजिए और याद कीजिए कि सड़कों पर, देखिए वेरी मोस्ट important question है, दो नंबर का पूछता है सड़कों पर लगे लैंपों की ऊपर किस दर्पण का प्रयोग होता है, इस दर्पण का एक और उपयोग लिखिए। कह रहा है कि सड़क पर जो जैसे आप देखते हैं सड़क पर लैंप लगा होता है, उस लैंप के ऊपर कौन सा दर्पण लगा होता है वो भी आपको बताना है, और इसी के साथ इस दर्पण के एक और उदाहरण आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए उत्तर में हम लोग लिखेंगे कि सड़क पर लगे लैंपों के ऊपर उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। किसका? उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। और इस दर्पण का उपयोग हम वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए भी किया जाता है, ठीक है। जो वाहनों में साइड मिरर लगता है वो उत्तल दर्पण का होता है, तो वहाँ पे पीछे का दृश्य देखने के लिए भी प्रयोग किया जाता है, क्योंकि वो दूर की वस्तु के एकदम छोटा बना के एक प्रतिबिंब में आपको दिखाएगा और स्पष्ट आप दूर की वस्तु को भी देख सकते हैं, ठीक है। इसलिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा बहुत अच्छे ढंग से, और इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, लगातार क्वेश्चन हम लोग पढ़ते रहेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये question very most important question है। देखिए आप भी कंफ्यूज हो जाएंगे, बहुत बच्चे कंफ्यूज कैसे होते हैं मैं आपको बताता हूँ। कह रहा है कि दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर एक प्रकाश किरण लंबवत आपतित होती है। देखिए दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर एक प्रकाश किरण लंबवत आपतित होती है तो अपवर्तन कोण होगा। तो दोस्तों क्या करते हैं लोग, सोचते हैं कि दो माध्यमों की जो सीमा पृष्ठ होता है उस पर लंबवत आपतित किरण, तो लंबवत मतलब नब्बे अंश का, तो लोग सोचते हैं कि हाँ यार नब्बे अंश का होता होगा, इसलिए अपवर्तन कोण नब्बे अंश होगा, इसलिए वो ऑप्शन डी को मार देते हैं नब्बे अंश, जो कि बिल्कुल गलत है। क्या होता है? जीरो अंश होता है। क्यों होता है मैं अभी कारण बता रहा हूँ। इसलिए होता है कि देखिए ध्यान से सुनिएगा, यदि प्रकाश की कोई किरण पृथकारी पृष्ठ पर लंबवत आपतित होती है तो वह किरण बिना विचलित हुए सीधे निकल जाती है, इस कारण अपवर्तनांक कोण का मान कितना होता है? जीरो अंश होता है। अगर वो विचलित होकर सीधे नहीं निकलती, अगर वहीं पे अगर रुक जाती तो वो कितना लंबवत नब्बे अंश का कोण बना देता, लेकिन सीधे निकल जाती है वो, इसलिए अपवर्तन कोण का मान क्या हो जाता है? जीरो अंश हो जाता है। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आपको बेहद अच्छा लगा होगा, आपको समझ में भी आ गया होगा और आप एग्जाम में गलत नहीं करेंगे, हंड्रेड परसेंट मुझे विश्वास है आप पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लगातार क्वेश्चन प्रोवाइड किया जा रहा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यह है, हीमोग्लोबिन कहाँ होता है। देखिए हीमोग्लोबिन कहाँ होता है और इसका मुख्य कार्य लिखिए, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन क्वेश्चनों को आपको पढ़ के जाना है। हीमोग्लोबिन कहाँ होता है, इसका मुख्य कार्य लिखिए। तो चलिए देखिए इतना बड़ा मैं लिखा हूँ आप लोगों को समझाने के लिए। देखिए उत्तर में आप लिखेंगे कि रुधिर का रंग, जो रुधिर हमारा हमारा रक्त होता है, रुधिर का रंग लाल रुधिराणुओं में उपस्थित हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है। हमारा जो खून होता है वो हीमोग्लोबिन के कारण क्या होता है? लाल होता है। हीमोग्लोबिन एक लौह संयुक्त प्रोटीन है जिसमें ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जुड़ने की क्षमता होती है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन कणों को वायु कोषों से प्राप्त कर ऑक्सी हीमोग्लोबिन में परिवर्तित कर देता है। जो हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन के वायु के साथ उनके कोषों से प्राप्त करके किसमें चेंज कर देता है, तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन में परिवर्तन कर देता है। और ऑक्सीजन का शरीर के सभी अंगों तक क्या करता है, उसको परिवहन करता है, पहुंचाने का कार्य करता है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए कितना मोस्ट important question है, स्क्रीनशॉट ले लिया तो इसको नोट कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और उसे समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यह है, गर्म जल का टैंक बनाने में, देखिए वेरी मोस्ट important question है, गर्म जल का टैंक बनाने में तांबे का उपयोग होता है, परंतु इस्पात जो लोहे की मिश्र धातु, लोहे का मिश्र धातु का नहीं, इसका कारण बताइए। चलिए दोस्तों, तो इसका उत्तर आप किस प्रकार लिखेंगे, बहुत आसान तरीके से लिखेंगे। देखिए तो उत्तर इसका लिखेंगे कि गर्म जल का टैंक बनाने में तांबे का उपयोग होता है परंतु इस्पात का नहीं, इसके कारण निम्न है। कौन कौन से कारण? तो देखिए तीन कारण देंगे और एग्जामिनर आप पे खुश हो जाएगा, तुरंत नंबर देगा आपको। तो क्या तीनों कारण स्पष्ट रूप से सही लिखना है। क्या लिखना है? पहला कारण आपको लिखना है कि जो कापर होता है लोहे की अपेक्षा उष्मा का अच्छा सुचालक होता है। जो कापर होता है लोहे की अपेक्षा क्या होता है, उष्मा का अच्छा सुचालक होता है, ठीक है। और दूसरा पॉइंट आपको लिखना है कि कापर उबलते गर्म जल से अभिक्रिया नहीं करता, परंतु स्टील में उपस्थित लोहा जो होता है जल वाष्प से अभिक्रिया करता है। देखिए ये भी कंडीशन है। और तीसरा पॉइंट आप लिखेंगे कि कापर का गलनांक इस्पात की अपेक्षा क्या होता है, अधिक होता है, ठीक है, स्टील की अपेक्षा क्या होता है, अधिक होता है। इसलिए दोस्तों क्या होता है कि जो गर्म जल का टैंक बनाने में तांबे का उपयोग होता है और लोहे के मिश्र धातु का उपयोग नहीं होता है, इस कारण की वजह से, ठीक है। तीन कारण देंगे, एग्जामिनर आपको समझ जाएगा कि हाँ आप वेरी मल्टी टैलेंटेड हैं, आप उसको इस क्वेश्चन का ज्ञान है, ठीक है, और आप उसको फुल नंबर आपको दे देगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा, आप कभी नहीं भूलेंगे इसको, एग्जाम में अच्छे तरीके से आप लिख के आएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं और उसे समझने की कोशिश करते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए वेरी मोस्ट important question है, इन क्वेश्चनों को मैं मार्क्स लगा देता हूँ, स्टार बना देता हूँ ताकि वेरी मोस्ट important question है सभी। कह रहा है कि धमनी तथा शिरा को परिभाषित करें। देखिए कह रहा है कि धमनी तथा शिरा को परिभाषित करें, मतलब धमनी का परिभाषा लिखे, शिरा की परिभाषा लिखे, ठीक है। क्या होता है धमनी, क्या होता है शिरा। चलिए उत्तर में, उत्तर में सबसे पहले आपको हेडिंग डालना है धमनी, और धमनी में हेडिंग डालने के बाद लिखना है आपको कि वह रुधिर वाहिनियाँ जो रुधिर का परिवहन हृदय से संपूर्ण शरीर के अंगों का या ऊतकों तक करती है, धमनी कहलाती है। यह गुलाबी रंग की होती है। कह रहा है दोस्तों कि जो धमनी वो रुधिर वाहिनियाँ होती हैं जो रुधिर का परिवहन कहाँ से, हृदय से पूरे संपूर्ण अंग तक को क्या करती हैं, वो, वो संपूर्ण अंगों तक या ऊतकों तक क्या करती है, उसको पहुंचाती हैं। वो क्या कहलाती है, हमारी धमनी, धमनी कहलाती है। धमनी हमारे हृदय से पूरे शरीर तक क्या करती है, रक्तों को क्या करती है, आपको फैलाती है, ठीक है। और देखिए किस रंग का होती है, तो यह गुलाबी रंग की होती है। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, धमनी किसे कहते हैं, ठीक है। अब शिरा किसे कहते हैं, वह रुधिर वाहिनियाँ जो रुधिर को संपूर्ण शरीर से एकत्रित करके हृदय तक लाती है, शिरा कहलाती है। वह चमकीली नीली तरह बैगनी होती है। कहने का मतलब दोस्तों ये चीज़ है कि हृदय से रक्त को पूरे शरीर में फैलाती जो है उसे हम धमनी कहते हैं, और पूरे शरीर से जो उस रक्त को इकट्ठा करके हृदय तक ले जाती है उसे हम शिरा कहते हैं, बस। और देखिए शिरा यह चमकीली नीली या बैगनी होती है, और धमनी क्या होती है, गुलाबी रंग की होती है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, इसमें नो डाउट होगा आप लोगों को, ठीक है। आप लोग इसे नोट भी कर लेंगे, ठीक है, और याद भी कर लेंगे। चलिए इसी के साथ हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कितना मोस्ट important question है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन न्यूमेरिकल है, इस न्यूमेरिकल को चुटकियों में आप उड़ा देंगे, ठीक है। आगे देखते रहिए, बस मैं वीडियो लेकर आऊँगा एक एक डेढ़ घंटे का वीडियो, सिर्फ न्यूमेरिकल पूरा ही फिजिक्स का पूरा न्यूमेरिकल ही करा दूंगा, आप टेंशन ना लीजिए, ठीक है। आप बस लगातार निरंतर बने रहिए और आराम से पढ़ते रहिए। देखिए क्वेश्चन कह रहा है क्या, इसे कैसे लगाएंगे, कह रहा है किसी विद्युत बल्ब के तंतु से 0.5 एम्पियर विद्युत धारा 10 मिनट तक प्रवाहित होती है। अच्छा, विद्युत परिपथ से प्रवाहित विद्युत आवेश का परिमाण ज्ञात कीजिए। अब हमसे पूछा है कि परिपथ में प्रवाहित विद्युत आवेश का परिमाण ज्ञात करना है। अब देखिए हल करते समय क्या पॉइंट आपको याद करना है। सबसे पहले आप उसको लिखिए दिया है, क्या दिया है आपको, तो कह रहा है कि किसी विद्युत बल्ब के तंतु से 0.5 एम्पियर विद्युत धारा, तो देखिए धारा जिसे हम लोग आई से डिनोट करते हैं, धारा कितना दिया है 0.5 एम्पियर, आपको इस तरह लिख देना है। फिर कह रहा है कि 10 मिनट तक प्रवाहित होती है। अच्छा, समय जो स्मॉल टी से डिनोट करते हैं, समय 10 मिनट तक, ठीक है। क्या करना है कि सबसे छोटी इकाई में इसको चेंज करना है, मिनट है तो इसको सेकंड में चेंज करेंगे, तो 10 में तब हम 60 का गुणा कर देंगे तो ये सेकंड में चेंज होगा, तो कितना 600 सेकंड। तो देखिए धारा कितना 0.5 एम्पियर और समय कितना 600 सेकंड। हमसे पूछा क्या है प्रवाहित विद्युत आवेश का परिमाण, तो प्रवाहित विद्युत आवेश का परिमाण जिसे हम क्यू से डिनोट करते हैं, स्मॉल क्यू, इसका फार्मूला होता है आई इंटू टी, धारा इंटू समय। जब भी आपको प्रभावित विद्युत आवेश निकालना हो, आई, आपका धारा और समय दिया हो, आप निकाल सकते हैं। तो आई इंटू टी, आई यहाँ पे क्या है एम्पियर, तो zero point five ampere into T क्या है समय आपका 600 सेकेंड, गुणा करेंगे तो तीन सौ। आ कूलाम, कूलाम किस लिए, क्योंकि भाई हम लोग प्रभावित विद्युत आवेश, विद्युत आवेश का मात्रा क्या होता है कूलाम होता है, इसलिए हम लोग क्या लिखेंगे कूलाम लिखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा, नो डाउट होगा आप लोगों को इसमें, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना क्वेश्चन, क्योंकि दोस्तों आप पे बाहर पड़ेगा, क्योंकि रोज रेगुलर वीडियो प्रोवाइड होती रहेंगी, तो इस क्वेश्चन में इतना वीडियो बताया हूँ ताकि आप पे भार ना पड़े और आप ईमानदारी से इन क्वेश्चनों को नोट करते रहेंगे, ठीक है। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करेंगे, एक हज़ार लाइक जो मैं टारगेट रखा हूँ उसको पहुँचा देंगे आप लोग, ठीक है। चलिए तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। इसी तरह हम लोग बने रहेंगे और निरंतर हम लोग क्वेश्चन करते रहेंगे, वीडियो प्रोवाइड होती रहेंगे, आप अच्छे से पढ़िए। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।